आईआईएम ग्रेजुएट्स जो है ज़्यादातर ये ट्रेंड रहा है कि बड़े पैकेजेस के तरफ भागते हैं, लेकिन अब ट्रेंड बदल भी रहा है। ऐसे भी बहुत लोग हैं जिन्होंने ये सोचा है कि उन्हें सोसाइटी से बहुत कुछ मिला है तो वापस भी देना है। इस वक्त हम सिद्धार्थ जायसवाल के साथ हैं जो आईआईएम ग्रेजुएट हैं। आईआईएम अहमदाबाद से उन्होंने पढ़ाई लिखाई की थी, लेकिन उसके बाद उन्होंने ये डिसाइड किया कि वो किसानों के साथ कदम से कदम मिलाकर चलेंगे। उनके लिए वो कुछ करना चाहते थे ताकि वो भी फ्लरिश कर सकें, उनके चेहरे पे भी मुस्कान लाया जा सके। अन्नदाता हैं और उनके चेहरे पर जब मुस्कान आएगी तभी बाकी लोग जो हैं उनके चेहरे पे भी खुशी दिखेगी उनके चेहरे पे। तो आईआईएम ग्रेजुएट थे और इन्होंने किसानों के साथ मिलकर काम करने को का फैसला लिया। साबरमती जेल से ऑर्गेनिक फार्मिंग वहां पे भी उन्होंने शुरू करवाई, यहाँ बिरसा मुंडा जेल में ऑर्गेनिक फार्मिंग शुरू करवाई। और इस वक्त जो यहाँ पे आ, साइट है उस पर मल्टी फार्मिंग की जा रही है। पहले हम इनको इंट्रोड्यूस कराते हैं। सिद्धार्थ जी, ये बताइए कि जब आपने आईआईएम किया उस समय में घर वाले क्या चाहते थे और आप क्या चाहते थे? लोग जो है नॉर्मली कॉर्पोरेट्स में चले जाते हैं, बड़े नौकरियों के पीछे भागते हैं।
जब मेरे भी पिताजी, जब मेरे माताजी और पिताजी को पता चला कि नहीं मैं कंपनी में ज्वाइन नहीं कर रहा हूँ, तो उनमें भी थोड़ा आश्चर्य भी हुआ और थोड़ा लगा कि कैसे काम करेंगे, क्योंकि पढ़ने के लिए लोन भी लेना पड़ता है, लोन भी चुकाना पड़ेगा, किसानों के साथ काम करेंगे तो कितना पैसा कमा पाएंगे, तो लोन कैसे चुकाएंगे।
हम्म। हम्म। हाँ।
तो ये उनकी भी थोड़ी चिंता थी, लेकिन मैंने उनको आश्वस्त किया कि नहीं, मैं अपना कम से कम परिवार चलाने लायक उतना तो मैं पैसा कमा ही लूंगा, बाकी मेरा मन है किसानों के साथ काम करने, क्योंकि जितनी बड़ी कंपनियां हैं वो करती क्या है, सबसे बेस्ट ब्रेन्स होते हैं, सबको वो हायर करती हैं, लेती हैं और फिर पैसे में पैसा बनाती हैं, फिर आगे बढ़ती हैं, एक वर्चुअस साइकिल में है।
हम्म। हम्म।
और जो
2008 में आपने आईआईएम से ग्रेजुएट किया।
2008 से मैं आईआईएम अहमदाबाद से मैं पास आउट हूँ, एग्री बिजनेस मैनेजमेंट था, मैं वहाँ पे स्टूडेंट सेक्रेटरी था मैं।
हाँ, हाँ।
और तो मैं जब पास करा तो मैंने सोचा कि जो फार्मर्स हैं, जो किसान हैं, वो एक विशियस साइकिल में फंसे हुए हैं कि उनको अच्छे, हाँ, विशियस ट्रैप में फंसे हुए हैं कि कोई भी एक अच्छा, मतलब कोई बेस्ट ब्रेन्स होते हैं वो सबको हायर नहीं कर पाते हैं, तो उनका सिस्टम कैसे इंप्रूव हो वो उनको समझ में नहीं आता है।
हाँ, विशियस ट्रैप में।
तो मैंने सोचा कि नहीं, किसी ना किसी को तो किसानों के साथ काम करना पड़ेगा। तो मैंने डिसाइड किया नहीं, मैं किसानों के साथ काम करूंगा ताकि उनका भी अपलिफ्टमेंट हो सके।
हम्म। हम्म।
और एक सबसे इंपॉर्टेंट बात यह भी थी कि उस वक्त बीटी ब्रिंजल, बीटी कॉटन, ये सब काफी जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स आ रहे थे, जिससे हमारी सेहत पे काफी खराब असर भी पड़ता है।
हम्म।
किसानों को तो आइडिया नहीं, वो तो जो पैसे मिलेंगे वही ग्रो करेंगे। तो किसान को अगर हमको अगर स्वस्थ भोजन, अगर स्वस्थ अन्न की आवश्यकता है, वो किसान ही ग्रो करेंगे। तो जब तक किसान का एजुकेशन नहीं होगा, उनका प्रॉपर ओरिएंटेशन नहीं होगा, ऑर्गेनिक फार्मिंग करना है, नेचुरल फार्मिंग नहीं करना है, नहीं सिखाएंगे, तो हमको अल्टीमेटली जहर ही खाना पड़ेगा।
तो आपने स्टार्ट कर दिया, उसके बाद आपने सबसे पहले जो है साबरमती जेल से आपने स्टार्ट किया।
हाँ, अहमदाबाद में वहाँ पे जो आईजी प्रिजन थे, उन्होंने, उनको पता चला होगा, उन्होंने मुझे अप्रोच किया कि साबरमती जेल में भी वहाँ पे हम लोग को जो प्रिजनर्स जो प्रिजनर्स हैं उनको ओपन जेल में वहाँ पे हम लोग को कुछ ऑर्गेनिक फार्मिंग कराना है। तो वहाँ पे हम लोग ने काफी ट्रेनिंग दिया, पैडी कराया और भी बहुत कुछ कराया वहाँ पे, काफी बढ़िया से वहाँ सिस्टम सेटअप हुआ।
फिर उसके बाद जो है बिरसा मुंडा जेल वगैरह में भी।
हाँ, नहीं, बिरसा मुंडा तो मैं यहाँ पे रांची झारखंड में आया, मैं 2012 में यहाँ पे आया।
हम्म।
मैं यहाँ बिरसा कृषि विश्वविद्यालय में एक विश्व बैंक की एक परियोजना थी, business planning and development unit, तो पूरे भारत में 10 जगह थी।
हम्म।
पूर्वोत्तर भारत में यहाँ पे एक, एक हमारे यहाँ बिरसा कृषि विश्वविद्यालय, दूसरा कोलकाता में निर्जाफ्ट इंस्टीट्यूट है, वहाँ थी। मैं यहाँ पे एज अ ज्वाइन किया, एज अ कंसल्टेंट ज्वाइन किया। यहाँ पे मैंने देखा कि यहाँ पे स्कोप झारखंड में बहुत बहुत वास्ट है। यहाँ पे फार्मर्स इतने सिंपल हैं, इतने सीधे हैं, उनको अगर थोड़ा सा भी प्रॉपर गाइडेंस दिया जाए, यहाँ पे उतना कमर्शियल सिस्टम भी नहीं है कि बहुत ज्यादा यूरिया डीएपी पेस्टिसाइड से जमीन बर्बाद हो, उतना भी खराब नहीं है।
हम्म।
तो यहाँ थोड़ी भी अगर मेहनत की जाए किसानों के साथ तो किसानों का बहुत बेटरमेंट हो सकता है।
अभी सर, अभी आप क्या कर रहे हैं? जैसे ये अगर इस फार्म की हम अगर बात कर लें तो इस फार्म में क्या है, ये क्या इसका खासियत है अगर हम लोग बात करें इस फार्म के बारे में?
ये बेसिकली एक मल्टी लेयर फार्मिंग है। पहले तो मैं आपको बताना चाहूंगा कि ये ऑर्गेनिक फार्मिंग नहीं है, नेचुरल फार्मिंग है।
हाँ।
नेचुरल फार्मिंग और ऑर्गेनिक फार्मिंग में अंतर है।
अच्छा।
ऑर्गेनिक फार्मिंग में आप मार्केट से बायो फर्टिलाइजर, बायो पेस्टिसाइड खरीद के इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन नेचुरल फार्मिंग में आप मार्केट से कोई भी बायो इनपुट को नहीं खरीदते हैं।
हाँ। हाँ।
सारे जैविक खाद कीटनाशक फार्म में आप खुद बनाते हैं।
हाँ।
तो ये पूरा का पूरा फार्म नेचुरल फार्मिंग का फार्म है, प्राकृतिक खेती का फार्म।
हाँ, इसको आप लोगों ने डेवलप किया, पहले यहाँ जंगल था।
यहाँ जंगल था, पूरी आठ आठ दस दस फुट कांसी घास थी यहाँ पे, अंदर कोई घुस नहीं सकता था यहाँ पे, इतना था।
हाँ। हाँ।
हम लोग ने जो हमारे जो आदिवासी भाई थे उनसे बात की, बोला कि नहीं शहर में बहुत सारे लोग हैं, इनको कम्युनिटी फार्मिंग के लिए जगह चाहिए, जैविक सब्जी उत्पादन करना है, और एक सेंटर अगर डेवलप हो जाएगा तो इसके माध्यम से हमारे आसपास के जितने भी गाँव के जो किसान हैं उनको ट्रेनिंग दी जा सकेगी, वो लोग सीख सकते हैं, और फिर इसको लेके हम लोग पूरे एरिया को हम लोग जैविक में कन्वर्ट कर सकते हैं इसको।
तो इसको आप लोगों ने किया, यहाँ पे किसानों को भी बताया आप लोगों ने। अभी आप देखे कि इनको बता भी रहे थे, कुछ इनपुट्स दे रहे थे।
हाँ देखिए, यहाँ पे हम लोग आसपास के जो किसान हैं वो अक्सर आते भी रहते हैं सीखने के लिए, क्योंकि उनके लिए भी आश्चर्य की बात है कि बिना रासायनिक खाद के, बिना रासायनिक कीटनाशक के उत्पादन कैसे हो रहा है और बढ़िया उत्पादन हो रहा है।
हाँ। हाँ।
तो यहाँ पे बीच बीच में किसान भी आते रहते हैं सीखने के लिए।
हाँ, तो
और हम यहाँ पे देखिए, ये एक मल्टी लेयर फार्मिंग है, ये पूरे भारत में, मध्य प्रदेश इस समय काफी एरिया में हिस्से में हो रही है, काफी लोगों ने बढ़िया काम किया है इसमें।
क्या बताते हैं सर, कैसे ये होता है बताइए।
इसमें हम लोग पांच छह लेयर में क्रॉप्स को ग्रो करते हैं।
हम्म।
पहला जो अंडरग्राउंड लेयर है उसमें हो गया लहसुन, प्याज है, अदरक है, हल्दी है, आलू, प्याज, जो अंडरग्राउंड जो जमीन के नीचे सब्जियां होती कंद वाली।
ठीक है। हाँ।
दूसरी सब्जी जो आपकी जो जमीन के ऊपर होती है, जैसे आपका फूल गोभी, बंदा गोभी या आपका ब्रोकोली हो गया, ये दूसरा लेयर हो गया।
हाँ। हाँ।
तीसरा लेयर वो जो झाड़ीनुमा सब्जियां होती हैं, टमाटर है, शिमला मिर्च है, मिर्च है, बैंगन है, हाँ एक ही बेड में, ये तीसरा लेयर हो गया।
हाँ। एक ही फील्ड में, एक ही बेड में। हाँ।
चौथा लेयर जो लत्तर वाली जो सब्जियां हैं, जैसे सतपुतिया, हाँ क्रीपर्स है, सतपुतिया है, आपका झींगी है, नेनुआ है, लौकी है, तोरई है, ये सब सारे क्रीपर्स आपके आ गए।
क्रीपर्स।
ये चौथा लेयर हो गया। पांचवा लेयर कि बेड में इसके बाद भी एक जगह बचती है, तो हम लोग ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स जितने भी साग होते हैं, चाहे पालक हो, चाहे धनिया हो, मेथी हो, लाल साग हो, हरा साग हो, ये पूरा उसको बिन देते हैं, पूरा डेंसली उसको पॉपुलेट कर देते हैं।
ठीक है।
तो पांच लेयर है। उसके बाद भी जगह बचती है। हम लोग ने एक एक बांस को छोड़ के इसमें हम लोग ने देसी पपीता, जो रांची का जो लोकल जो बानो का सबसे फेमस पपीता रहा, इतना मीठा सबसे बढ़िया रहा है, धीरे धीरे अब लुप्त होता जा रहा है यहाँ पे इसको यूज करने के लिए, लेकिन अब हम लोग उसको वापस दोबारा इसको ला रहे हैं। पूरा का पूरा इस फार्म में कोई भी हाइब्रिड बीज का इस्तेमाल नहीं किया गया है।
अच्छा, अब आप लोग जब जैसे बता रहे थे आप कि आप किसानों को ट्रेनिंग भी दे रहे हैं, तो उन लोगों में से या फिर कोई आपका बीएयू का जो स्टार्टअप भी शुरू करे इस दिशा में?
हाँ, नहीं, हम लोग के बहुत सारे स्टार्टअप्स हैं। हम लोग के बीएयू के बिरसा में, बिरसा कृषि विश्वविद्यालय में कार्यरत हूँ। डिपार्टमेंट है business planning and development unit. ये एक एग्री बिजनेस इंक्यूबेशन सेंटर है, स्टार्टअप्स को सपोर्ट करता है उनको ग्रो करने में। तो हमारे यहाँ से बहुत सारे स्टूडेंट्स पहले निकले भी हैं और एक करंटली एक बहुत प्रॉमिसिंग स्टार्टअप है, वो उनका नाम है आकांक्षा और रोहन, ये दो स्टूडेंट्स हैं। इनका बहुत ही बढ़िया माइक्रो ग्रीन्स का इनका आरोग्य फार्म्स करके इन्होंने स्टार्टअप किया है और यहाँ रांची में तो सब जगह दे ही रहे हैं। इसके अलावा वो लोग दिल्ली में, बॉम्बे में, हैदराबाद में हम लोग ने बिग बायर्स हैं उनके साथ कनेक्ट कर दिया, वहां भी ये लोग इसको काफी मात्रा में लोग भेज रहे हैं।